राम का वनवास राम ने अपने पिता दशरत एव माता कैकेई के चरण स्पर्श किये राम को देख कर महाराज ने एक दीर्ड श्वास और केवल है राम कहा फिर अत्यधिक निराश होने के कारण चुठ हो गए उनके नेत्रों में अश्रु भराय विनम्र स्वर में राम ने कैकेई से पूछा माता पिता जी की ऐसी दशा का क्या कारण है कहीं वे मुझसे अप्रसन तो नहीं है यदी वे मुझसे अप्रसन है तो मेरा क्षण मात्र भी जीना व्यर्थ है कैकेई बोली इन्होंने मुझे दो वर देने का वचन दिया था अवसर पाकर आज मैंने इनसे वे दोनों वर मांग लिये हैं अब तुम्हारे पिता को अपनी प्रतिग्या का निर्वाह करने के लिए तुम्हारी सहायता की आवश्यक्ता है यदि तुम प्रतिग्या करोगे की जो कुछ मैं कहूंगी उसका तुम अवश्य पालन करोगे तो मैं तुम्हें उन वर्दानों से अवगत करा सकती हूँ राम बोले है माता पिता की आध्या से मैं अपने प्रानों की भी आहुती दे सकता हूँ मैं आपके चर्णों की सौगंध खाकर प्रतिग्या करता हूँ की आपके वच्चनों का अवश्य पालन करूंगा राम की प्रतिग्या से संतुष्ठ होकर कैके इने कहा वत्स मैंने पहले वर्षे भरत के लिए अयोध्या का राज्य और दूसरे से तुम्हारे लिए चौदा वर्ष का वनवास मांगा है आथ अब तुम अपनी प्रतिग्या के अनुसार ततकाल वक्कल धारन करके वन को प्रस्थान करो तुम्हारे मोग के कारण ही महाराज दुहकी हो रहे हैं इसलिए तुम्हारे वन को प्रस्थान के पश्चात ही भरत का राज्या भी शेक होगा मुझे पूर्ण विश्वास है कि तुम अपनी प्रतिग्या का पालन करके अपने पिता को पापरूपी सागर से अवश्य मुक्ति दिलाओगे राम ने दुहक और शोक से रहित यदि आप सच्चे भारतिय है भारत माता से प्यार करते हैं तो इस कमेंट पर क्लिक करके चैनल को सुबकरिब करें एटरेट लेसी सन्नी दो स्टोरी झाल करें मुक्ति नुक्ति अवश्य करें यूश्य झाल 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 झाल